गाजा में हमलों के बीच इजराइल पर लग रहे मानवाधिकारों के उल्लंघन के आरोपों को देखते हुए UN ने उसे ब्लैकलिस्ट कर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक संयुक्त राष्ट्र ने इजराइल के अलावा हमास और फिलिस्तीनी जिहाद को लिस्ट ऑफ शेम में शामिल किया है। UN secretary general Antonio Guterres के ऑफिस ने अपनी वार्षिक रिपोर्ट के साथ ये लिस्ट फाइनल की। इसके बाद इजराइल के राजदूत गिलाद एर्दन को इसकी जानकारी दी गई। जंग के बीच गाजा में बच्चों पर हो रहे जुल्म को देखते हुए ये फैसला किया गया और इसी के साथ इजराइल पहला लोकतांत्रिक देश है जिसे इस लिस्ट में जोड़ा गया है। बता दें कि इजराइल और हमास के अलावा अब तक UN की लिस्ट में रूस, Afghanistan, Iraq, Myanmar, Syria, Yemen, Somalia, ISIS और अलकायदा का नाम शामिल है। पिछले साल यूक्रेन में जंग के बीच बच्चों पर हुए अत्याचार को देखते हुए रूस को इस सूची में जोड़ा गया था। रिपोर्ट्स पर प्रतिक्रिया देते हुए इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि UN ने हमास की बेतुके दावों के आधार पर इस लिस्ट में हमारा नाम जोड़ा है और ऐसा करके सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने खुद को इतिहास में ब्लैकलिस्ट करवा लिया है। वो आतंकवाद और इजराइल के खिलाफ नफरत को बढ़ावा देते हैं।